हलो वेलकुम दाटिक माय यूटूब चैनल और आज हम जा रहे हैं तो अभी मैं इस जगा हूँ उसे कहते है चम्मा घाट यह एक ऐसा प्वेंट है जिसे हमासे आप ओल बस्टेंग के लिए जा सकते हो और न्यू बस्टेंग के लिए जा सकते हो तो मैं आपको दिखाते हूं आपको आपको नहीं उतरना पड़ेगा तो अब हम मिलते हैं आप से माल रोड में हैं भाइए कि शाम को साड़े पांच बज़े से लेके आट बस तक बंद होता है वह आपको दिख भी रहा होगा और यह वाला रोड जाता है हमारा अपर बजार अशुशिशन सुलिमादा टेंपल के लिए रोड जाता है तो इस मार्किट का हम आपसे बाद में मिलाएंगे और यह जाता है हमारा अब ओल बस तैंड के लिए और सॉरी मौल रोड के लिए तो यह स्टार्ट हुआ सुलेंगा मौल रोड तो यहां पर बहुत सारी शॉप्स ह से आप देख रहे हैं यह बुक शॉप्स हैं चलो और की कुछ शॉप्स हैं जहां पर आप शॉपिंग कर सकते हो और आपको मौल रोड पर कहीं तरह की शॉप्स मिल जाएंगी कहीं तरह की मीन्स बुक्स की कैमिस्ट की कप्रों की फूर्स की रेस्ट्रेंट मैंनी ताइपस ऑफ शॉप्स आर इन मौल रोड यह है पन्जाब नेशनल बंक और यह सुलर की मस्चित जो की मौल रोड में है उल्बस्टेंट से लग लग सौ मिटर की दूरी पर और इसे कहते हैं मौरारी मार्केट यह रही हमारी मौरारी मार्केट तो मैं आज आपको ओल्बस्टेंट से लेके डीसी ओफिस तक का मौल रोड दिखाऊंगी और बारिश लग चुकी है थोड़ी थोड़ी बारिश का बोग दाल भी हम कर्मोज मौर रख थे बारिश का बोग दाल भी हम कर्मोज मौर रख थे बारिश कभी भी हो सकती है बहुत तेज और यह है लाइब्रेरी सेंट्र स्टेट लाइब्रेरी ऑफ सोलन सीख जो की आजकल बंद है और वेक्समम नौ से पॉंच पर तक ओपन होती है स्टेख मौर रख माँ जो बारिश प्राव कर्मोज को आजकता लाइब्रें स्टेटर से लिए और यह पॉंच प्राव धार्व और एक ब्रांश यहां है PNB की और ATM भी अवेल वाल है यहां पर और यह है हमारा यहां पर में कश्यब भी पढ़ते हैं हमारे फोर्ट क्लास में यह उनका स्कुल है और यहां पर हमें हिमाचल की बहुत तरह खी ब्राइटी सफ प्लोस मिल जाएंगे सर्दियों के जो भी अवेलबल हो हौल हिमाचल के वह यहां अवेलबल हैं विजिट है और यह रहा सोलन का वाइल क्राफ का शोरूम ब्रन ब्रांच रॉफ एस्टेफ सी एंड यू को बैंक नौल रोड में मैक्सम बहुत सारे बैंक है यह है मेरी ममा मासी और साहिल से ममा हाई कुछ कुटे भी यहां पे घूमते हुए यह ऐसा रूट है जहां पे लोग या तो घूमने आते हैं या कुछ लोग जैसे ऑफिस में छुटी होती तब आते और यह स्पेशल रतन जी स्मोसोज की दुकान है बहुत ही फेमस हैं यहां के स्मोसे वन ब्राँच और यह मिशाल में कमार्ट मिशाल में कमार्ट मैं आपको बाद में दिखाऊंगी जब में हाँ भी जाऊंगी थोड़ देर बाद और यह है यहां पे गूर्मेंट सेनर स्केंडरी स्कूल गल्स का आप देख सकते हों कई अगर आप कहीं घूम रहे हों किसी भी पबली के रिया में तो वी सेफ अपना मास्क ना उतारे और सेफ्टी से गूमें हुआ है सबकरते हैं हम सब को बोलती है कि हां कि वह करते हैं ब Nep अवाय rate करते सब गूमते हैं जैसे कि मैं घूम रही हूँ अभी यह आनन कॉंपलेक्स है ँधा टेयर तो अब वन जो चुका है यहां पर करके मौल ओपन हो चुका है तो मैं आपको वो भी दिखाऊंगे तोड़ी देर बात अच्छा डेस्टी खाना मिलता है और यहां भी कुछ केमिस्ट के शॉप्स हैं यहां पर अगर कहीं कोई भी मेडिसिन ना मिल रही हो वो यहां इन कामिस्ट के शॉप्स पर अवेलबल होती है आलवेज बैस लौक्डाउन से पहले यहां पर फूद स्टाल लगा करते थे बट भी इन जो भी सिट्वेशन चल रही है इंडिया में उसके विज़ते से यहां पर फूद स्टाल बंद ही है सो अभी यहां पर किसी तरह का कोई फूट स्टॉल नहीं है और यह रहा शिल्डन पार्क वार्जी कितना सुन्दर है ना यह बहुत अच्छे फूल्स लगे हैं यहां पर तो जम मैं वापिस आऊंगी तो मैं फिर आपको शिल्डन पार्क और यह रहा पुल्स आथ है है यह किरा ल सी भी यृू हिवर अच्टा जस्ता जाता है राजगर्ड क्यों साथ यह ब रह जाता है यव यह जाता है हमार ज्थ divine किर और बाइपास निकलता है शोस्लुक नीत म॥ार्ण है चंदर प सार किसा मुंआ बहुंक घंग administration और यह है फेस्साइट इसके इंडर मैं जाने रही हूं कि मेरे पास अबर टाइम नहीं है आप यही देख लो बहुतार से यह वीटू के उपर है फेस्साइट